नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम बात करेंगे differences between electromagnet and permanent magnet के अंदर, यानी कि इनके बीच में क्या-क्या मेन जो डिफरेंसेस हैं वो क्या-क्या हैं। तो जैसा कि हम Electromagnet और Permanent Magnet के बारे में पढ़ चुके हैं, तो Electromagnet क्या होता है, ये हमारा दो वर्ड्स का यहाँ पे बना है। अगर आप इलेक्ट्रिसिटी जो है सप्लाई करते हैं तब जो है मैग्नेट बनता है, इलेक्ट्रिसिटी से इसके अंदर मैग्नेट बनता है। और Permanent Magnet के अंदर क्या होता है, अगर पहला ही डिफरेंस अगर आप देख लें तो आपको इसके अंदर करंट को सप्लाई करना पड़ेगा। जब आप करंट को सप्लाई करते हैं तो आपका जो है मैग्नेट बन जाता है, यानी कि जो आपकी सॉफ्ट आयरन कोर होती है वो मैग्नेट के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। लेकिन अगर आप सप्लाई को ऑफ करते हैं तो मैग्नेटिज्म जो है वो ख़त्म हो जाता है उस सॉफ्ट आयरन ओर के अंदर। तो सप्लाई करेंगे तो मैग्नेट बनेगा और ऑफ करेंगे करंट को तो क्या होगा, मैग्नेट उसका ख़त्म हो जाएगा। लेकिन Permanent Magnet के अंदर इस तरह का कुछ नहीं है। Permanent Magnet जो है वो डिपेंड नहीं करेगा करंट के ऊपर। एक बार अगर आपने Permanent Magnet बना दिया तो वो करंट के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। तो इसके अंदर ये होगा। अगर दूसरा इसके अंदर हम डिफरेंस देखें, जो मेन डिफरेंस है इसके अंदर, अगर आप करंट की सप्लाई को बढ़ा देते हैं, करंट की सप्लाई आपने इंक्रीज़ कर दी, करंट की सप्लाई को बढ़ा दिया, तो क्या होगा, आप जो है जो मैग्नीट्यूड ऑफ करंट को बढ़ाने से मैग्नेटिक फील्ड को भी बढ़ा सकते हैं। अगर आप इसको बढ़ाएंगे तो जो स्ट्रेंथ है मैग्नेटिक फील्ड की, स्ट्रेंथ जो है मैग्नेटिक फील्ड की वो भी जो है इंक्रीज़ हो जाएगी। यानी कि ये करंट पे डिपेंडेंट है एक तरह से। करंट को आप बढ़ाएंगे उसकी सप्लाई को तो स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड भी इंक्रीज़ हो जाएगी। लेकिन अगर Permanent Magnet के अंदर देखें, जो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ है वो एक जैसी रहती है, तो मैग्नेटिक जो फील्ड है वो हमारा चेंज नहीं होता, तो इसके अंदर चेंज आपको नहीं मिलेगा। तो इसकी जो है एक जैसी सेम रहती है, यानी कि आप कह सकते हैं इसकी स्ट्रेंथ जो है सेम रहती है। दूसरा डिफरेंस ये हो जाता है। थर्ड अगर डिफरेंस की बात करें, अगर आप जो है मैग्नेटिक फील्ड को इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, जैसे हमने देखा। तो इसके अंदर आप पावरफुल मैग्नेट बना सकते हैं अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट। तो पावरफुल मैग्नेट को आप बना सकते हैं अगर आपकी ज़रूरत है, अगर आपकी नीड है उसको पावरफुल बनाने की, तो इसके अंदर पॉसिबिलिटी है इस चीज़ की। लेकिन इसके अंदर ये पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि ये Permanent Magnet है। Permanent Magnet जो होता है उसका अगर इससे कंपेयर करें तो इसके अंदर वीक मैग्नेटिक पावर होती है, वीक मैग्नेटिक पावर होती है अगर Electromagnet से अगर कंपेयर करें, क्योंकि इसको तो आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं जो कि Electromagnet है करंट को बढ़ाने से, लेकिन मैग्नेटिक फील्ड जो होती है Permanent Magnet की या मैग्नेटिक पावर अगर आप कह लें, ये वीक होती है as compare to power of electromagnet. तो मेन ये इसके अंदर तीन डिफरेंसेस होते हैं, जैसे कि ये Electromagnet है और Permanent Magnet है, जो इनके नाम है उन्हीं से ही समझ आ जाती है कि जो इनके डिफरेंसेस होंगे वो क्या-क्या होंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।